समस्त मात्र शक्तियों भाई बंदों सादर जैस्री करश्न फालगो नमास करश्न पक्ष की विजिया एकादशी का वरत सरद्धा पुर्वक विदी पुर्वक करने से और इसकी पावन वरत कथा सरवन करने से दसो दिशाओं में विजैस्री की प्राप्ति होती है कई जन्मों के पापों का नाश होता है जो भी मनोकामना होती है स्री हरी की करपा से भाई शिग्रपूर्ण हो जाती है तो मित्रों आज आपको हम बताएंगे विजिया एकादशी की पावन वरत कथा पुजा विदी पारण का समय और इस दिन कौन-कौन से विशेस वा सटिक उपाय आपको करना चाहिए जिससे कि आपकी मनोकामना है शिग्रपूर्ण हो तो सबसे पहले विजिया एकादशी की पौरणिक वरत कथा हम सुनाते हैं इसे ध्यान पुरवक आप स्रवन करें उसके पश्चात इसका शुम महुरत और इस दिन पूजन अर्चन आपको किस प्रकार से करना चाहिए वह भी आपको हम बताएंगे तो इसकी पावन वरत कथा इस प्रकार से है भगवान स्री कुरुष्ण जी कहते हैं कि है राजन फालगुन मास में कुरुष्ण पक्ष की एकादशी का नाम विजिया एकादशी है इस वरत के प्रभाव से राजाओं को विजय और मनुश्यों को पापों से मुक्ती मिल जाती है इसके महात्मे के स्रवन वा पठन से सभी पाप नश्ट हो जाते हैं यानि इस जन्म के और पिछले जन्मों के पापों को भी नाश कर देता है यह विजिया एकादशी वरत करने वालों को अपने कारी छेत्र में विजय प्राप्त करवाती है तो त्रेता युग में मरियादा पुरुषोत्तम स्री राम को पिता की आग्या से चवदह वर्ष का वनवास मिला था वे भाई लक्षमन तथा सीता जी सहित पंच वटी में निवास करने लगे जहां से लंका नरेश दुष्ट रावन ने सीता जी का हरन कर लिया था स्री राम चंदर जी और लक्षमन अत्यंत दुखी और व्याकुल हो गए थे स्री राम भाई लक्षमन को साथ ले करके सीता जी की खोज में चल दिये थे आगे चल करके वे समुद्र तट पर पहुँचे वहां कुमारी द्वीप में बकदा लब्य नामक अत्यंत तेजैस्वी मुनी निवास करते थे स्री राम चंदर जी बकदा लब्य रिशी के पास आस्रम में गए वहां जाकर कि उनको प्रणाम करके बेड़ गए मुनी इनको देख करके पहचान गए और बड़े ही प्रसन्न हुए उन्होंने मनुष्य रूप धारन की हुए भगबान मर्यादा पुरुषोत्तम से पूछा कि है स्री राम आपका यहां आगमन कैसे हुआ है तो स्री राम चंदर जी कहने लगे कि है स्रेष्ठ रिशीवर मैं अपनी सेना सहित यहां समुद्र किनारे आया हूँ और रावन की लंका पर विजई प्राप्त करने के लिए जा रहा हूँ आप करपा करके समुद्र पार करने का कोई उपाय बतलाईए समुद्र पार करने पर ही मैं विजई को प्राप्त कर सकूँगा तब महर्शी बकदा लब्य रिशी कहते हैं कि फालगुन मास के कुरुष्ण पक्ष की विजिया एकादशी का वरत करने से निश्चे ही आपकी विजई स्री होगी आप अपनी वानर से ना सहित समुद्र भी पार कर लेंगे स्री राम जी के पुछने पर महर्शी बकदा लब्य ने कहा कि इस वरत की विदी बहुती साधारन वा सरल है दसमी के दिन सोने चांदी तांबा या मिट्टी का एक कलस स्थापित करें उस कलस को जल से भर करके तथा पंच पलव रख करके एक वेदी का पर विराजित करें उस कलस के नीचे सबत धन्य साथ प्रकार का अनाज रखें और उसके उपर जव रखें उस पर स्रीमन नारायन भगवान की मुर्ती को विराजित करें एकादशी के दिन इसनान आदी से निवरत हो करके धूप दीप गंद पुष्प नेवेद्य नारियल आदी से सारे दिन भगवान का पूजन अर्चन करें ततपश्चात स्रीमन नारायन के मुर्तियुक्त कलस के सामने बेट करके दिनमर भजन ध्यान में समय वेतित करें रात्री को भी किर्तन भजन और जागरन आदी करें द्वादशी को अखंड वरत की सिद्धी के लिए सुद्ध गी का दीपक जलाएं द्वादशी की दिन नित्य नियमों से निवरत हो करके नदी या सरोवर पर इस्नान करने के पच्चात वह कलश किसी विदवान वेद वेता ब्रामन को दान में देवें तो हे राम यदि आप इस वरत को अपने सेनाप पतियों के साथ सरद्धा सहित भक्ती के साथ करेंगे तो आपकी विजई स्री निश्चित होगी स्री राम चंद्र जी ने रिशी के कथन अनुसार यह एकादशी का वरत संपन्न किया और समुद्र पार करके राक्षण सो पर विजई प्राप्त की उन्होंने युद्ध में रावन को मार करके लंका पर विजई प्राप्त की और सीता जी को बंधन मुक्त करवाया तो हे पांडू नंदन जो विधी पूरवक सरद्धा पूरवक इस वरत को करता है जीवन में उसकी विजय अवश्य होती है तो यहाँ जो कथा है इसकंद पुराण में वरणित की गई है इस वरत में फलाहार का विधान इस प्रकार से है इस दिन सिंगाडे का सागार प्रातह काल लेना चाहिए सिंगाडे कुट्टू व दूद से बने हुए पदार्थ फल आदी का सेवन इस वरत में आप कर सकते हैं तो इस दिन का शुम मोहरत इस प्रकार से रहेगा विजिया एकादशी तिथी का प्रारंब 16 फर्वरी 2023 को प्रातह काल 5 बच के 32 मिनिट पर होगा एकादशी तिथी का समापन 17 फर्वरी 2023 को 2 बच के 59 मिनिट पर होगा विजिया एकादशी वरत गुरुवार 16 फर्वरी 2023 को रखा जाएगा विजिया एकादशी पारण का समय रहेगा सत्रा फरवरी को प्रातहकाल आठ बच के एक मिनिट से आरंबहु करके प्रातहकाल नो बच के तेरह मिनिट तक रहेगा और द्वादशी के दिन हरी वासर समाप्त होने का समय प्राताहकाल आठ बच के एक मिनिट का रहेगा तो विजिया एकादशी की पूजा विधी इस प्रकार से है इस विधी से पूजन अर्चन करने से इस वरत का पूरा पूरा फल मिलेगा इस एकादशी वरत की विधी यहा है कि दश्मी के दिन स्वर्ण चांदी तांबा या मिट्टी का एक घड़ा बनाएं उस घड़े को जल से भर करके तथा पांच पलव वेधी का पर विराजित करें उस घड़े के नीचे सत नजा साथ प्रकार का नाज और उसके उपर जव रखें श्रीमन नारण भगवान की स्वर्ण तांबे या पितल की मुर्ती को उसके उपर विराजित करें एक आदेशी के दिन इसनान आदी से निवरत्त हो करके धूप दीप नेवेद्य नारियल आदी के द्वारा भगवान की पूजन अर्चन करें तुलसी पत्र का प्रयोग अवश्य करें ततपस्चात घड़े के सामने बेट करके दिन भर समय वेतीत करें रातरी को भी इसी प्रकार बेट करके भजन जागरन आदी करें द्वादेशी के दिन नित्य नियंपों से निवरत्त हो करके उस घड़े को ब्राह्मन को देवें उसके पस्चात स्वयम इस वरत का पारण करें अतह विदी पुर्वक वरत करने से दोनों लोकों में विजय तथा जो कोई इस वरत के महात्म को पढ़ता है उसको वाजपे यग्य का फल प्राप्त होता है तो विजिया एकादशी के दिन किये जाने वाले कुछ सटिक वा सरल उपाई इस प्रकार से हैं सबसे पहला उपाइस प्रकार से है विजिया एकादशी के दिन दक्षणा वर्ती शंक में जल भर करके उससे भगवान स्री विश्णु जी का अविशेक स्रद्धा पुर्वक करें स्री विश्णु जी का वास पीपल वरक्ष में भी होता है अतह पीपल में जल अरपित करके खीर पीले फल और पीले रंग की मिठाई का भोग अरपित करें यथा शक्ती परिक्रमा करें विश्णु भगवान के नाम मंत्रों का जाब करें इस दिन विश्णु सहस्त्र नाम य विश्णु जी के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाब करें यदि प्रचंड धनल आपके आपकी इच्छा है तो विश्णु जी के साथ माता लक्ष्मी जी का पूजन अर्चन वा अभिशेक करें इससे माता लक्ष्मी जी का आशिरवाद भी आपको मिलेगा और एकादेशी के दिन साम के समय तुलसी जी के सामने सुद्ध घी का दिया जला करके प्रणाम करके आपने मन की इच्छा को बोले मनो कामना आपकी अवश्य पूर्ण होगी और एकादेशी के दिन विधी पुर्वक वरत करके लक्ष्मी और स्री विष्णुजी की उपासना करने से उत्तम संतान तथा सुक सम्रद्धी का वरदान भी मिलता है और समस्त पापों से मुक्ति मिल जाती है तो मित्रों आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह ग्यानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करें धन्यवाद जैस्री करश्न मित्रों फिर मिलेंगे